सब्सक्राइब कीजिए unRiddle चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएं जिससे आप कोई भी अगला रिडल या पहेली मिस ना कर पाए। इस मुंबई की एक बस को ध्यान से देखिए और बताएं ये बस राइट जा रही है या लेफ्ट जा रही है। आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेंट कीजिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। बस का दरवाजा नहीं दिख रहा है, मतलब दरवाजा दूसरे तरफ है। इंडिया में दरवाजे हमेशा लेफ्ट में होते हैं, मतलब बस राइट की तरफ जा रही है। चलिए अगली पहेली देखते हैं। इन लोगोस को ध्यान से देखिए और बताएं यूट्यूब का लोगो कौन सा सही है, ए या बी। आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेंट कीजिए। और इसका सही जवाब है ए। चलिए अगली पहेली देखते हैं। एक रूम है क्लोज डोर वाला, उस रूम के अंदर 3 बल्ब है और उस बल्ब के जो 3 स्विच है वो रूम से बाहर है। आपको नहीं पता कौन सा स्विच कौन से बल्ब से कनेक्टेड है और आप रूम के अंदर भी बस एक बार जा सकते हैं, तो आप कैसे बताएंगे कि कौन सा स्विच कौन से बल्ब का है? आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेंट कीजिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। पहले आप एक बटन को दबा देंगे और थोड़ी देर दबा रहने देंगे। उसके बाद आप उसको बंद कर देंगे और दूसरा स्विच दबा देंगे और फिर रूम के अंदर चले जाइए। जो बल्ब चालू है वो आपने जो अभी बटन दबाया है उसका है। एक बल्ब गर्म रहेगा, ये वो वाला बल्ब है जिसका स्विच आपने प्रेस करके बंद कर दिया था, और जो बल्ब बंद है वो बचे हुए बटन का है। इस तरीके से आपने कौन सा बल्ब कौन से स्विच का है पता कर लिया। चलिए अगली पहेली देखते हैं। इस पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताएं आखिरी वाले क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेंट कीजिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। पहले में 3 × 2 is 6 plus 1 तो 7 हो गया। दूसरे में 5 × 4 is 20 plus 3 तो 23 हो गया। वैसे ही तीसरे में 7 × 6 प्लस 5 होगा। चौथे में 7 तो पांचवे में 10 × 9 प्लस 9 होगा, वो हो जाएगा 99। तो आंसर हुआ 99। चलिए अगली पहेली देखते हैं। इन लोगोस को ध्यान से देखिए और बताएं फेसबुक का सही लोगो कौन सा है, ए या बी। आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेंट कीजिए।
और इसका सही जवाब है ए। चलिए अगली पहेली देखते हैं। इस पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताएं इसमें कितने ट्रायंगल्स हैं। आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेंट कीजिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो टोटल हो गए 24। चलिए अगली पहेली देखते हैं। इस पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताएं क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो समझेगा 6 into 2 is equal to 12 minus 10 that is equal to 2। वैसे ही 4 into 2 is 8 minus 7 is 1। नीचे वाला जो नंबर है वो 2 से मल्टीप्लाई हो रहा है, पहले वाले नंबर से सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो हमें तीसरा वाला नंबर मिल रहा है। तो आंसर हो जाएगा x into 2 minus 9 is 7। So x into 2 is 16, तो x हो जाएगा 8। चलिए अगली पहेली देखते हैं। एक मर्डर हो जाता है। मर्डर के 4 सस्पेक्ट्स हैं, काका, अदिति, लखन और इधांत। आपको इन चारों में से मर्डरर ढूंढने के लिए 8 क्लूज मिलेंगे। आपको ये क्लूज को ध्यान से सुनना है और मर्डरर को पहचानना है। पहला क्लू, लखन और अदिति 2 मंथ पहले मिले थे और उनमें गहरी दोस्ती हो गई। दूसरा क्लू, इधांत मर्डर के एक दिन पहले रात को वॉक करने के लिए गया था। तीसरा क्लू, काका और अदिति ने एक साथ न्यू ईयर की पार्टी बनाई थी। चौथा क्लू, जब से खून हुआ है लखन गायब है, उसका कोई अता पता नहीं। पांचवा क्लू, इधांत को टीवी गेम्स खेलना बहुत पसंद है। छठवां क्लू, काका अच्छा कुक है एंड अदिति के लिए खून से एक रात पहले वो खाना लेके आया था। सातवां क्लू, बचपन से लखन और किलर आपस में बहुत लड़ते थे। आठवां क्लू, पिछले महीने एक एक्सीडेंट हुआ था, उसमें किलर पैरालाइज्ड हो गया था, वो अब ज्यादा अच्छे से चल फिर नहीं पाता। अब इन क्लूज को ध्यान से समझिए और हमें बताइए किलर कौन है। अगर आपको और समय चाहिए तो वीडियो को पॉज कीजिए। आप क्लूज को वापस देखने के लिए वीडियो रिपीट कर सकते हैं। चलिए इसका आंसर देखते हैं। सेवेंथ क्लू बोलता है बचपन से लखन और किलर आपस में लड़ते थे, मतलब लखन खूनी नहीं है। पहला क्लू, लखन और अदिति 2 मंथ्स पहले मिले थे और उनमें गहरी दोस्ती हो गई, लेकिन लखन तो किलर को बचपन से जानता है, मतलब अदिति भी खूनी नहीं है। क्लू 8 कहता है पिछले महीने एक एक्सीडेंट हुआ था, उसमें किलर पैरालाइज्ड हो गया था, वो अब ज्यादा चल फिर नहीं पाता है। और सेकेंड क्लू में इधांत मर्डर से एक दिन पहले रात को वॉकिंग पे गया था, मतलब इधांत भी खूनी नहीं है, मतलब खूनी काका है। क्या आपकी पहेली ये सही हुई? जरूर कमेंट कीजिए। चलिए अगली पहेली देखते हैं। कुशल एक बार अपनी फ्रेंड की पार्टी में जाता है। पार्टी में वो फटाफट ड्रिंक पीता है और चला जाता है। पार्टी में बाद में जो भी वह ड्रिंक पीता है वो सब पॉइजन की वजह से मर जाते हैं, पर कुशल को कुछ नहीं होता, वो भी सेम ड्रिंक पीता है। ऐसा कैसे पॉसिबल है? क्या आप बता सकते हैं? आप वीडियो को वापस रिपीट कर सकते हैं ध्यान से सुनने के लिए। अगर आपको और समय चाहिए तो वीडियो को पॉज कीजिए। आंसर सुनने के पहले आप कमेंट कीजिए आप क्या सोच रहे हैं। पॉइजन ड्रिंक में नहीं, आइज में होता है। जब कुशल पार्टी में आता है तो आइस मेल्ट नहीं होता है, इसलिए उसे कुछ नहीं होता। बाकी लोग जब ड्रिंक पीते हैं तो आइस मेल्ट हो चुका होता है और पूरा पॉइजन ड्रिंक में आ चुका होता है। इस पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताएं दोनों में से कौन सबसे बड़ा बेवकूफ है, ए या बी? आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेंट कीजिए।
चलिए इसका आंसर देखते हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ए सही तरीके से ट्री को कट कर रहा है, लेकिन बी ऐसा कट कर रहा है कि वो खुद गिर जाए, इसलिए बी बेवकूफ है। ऐसी और पहेलियों के लिए जल्दी से हमें सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आप कोई भी अगली पहेली मिस ना कर पाए। और हमारे बाकी वीडियोस भी जरूर देखें। Thank you.